Hello friends, welcome back to my channel. आज इस वीडियो में मैं आपके साथ बहुत ही ब्यूटीफुल सा neck design शेयर करने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपनी कुर्ती की कटिंग करके रखी हुई है और अब हम यहाँ पर नेक की कटिंग करेंगे। तो उसके लिए मैंने इधर बुकरम ले ली है, इसे डबल फोल्ड में मैंने करके रखा हुआ है। तो हम सबसे पहले ऑन फोल्ड पार्ट मैंने अपनी तरफ रखा हुआ है। जो नेक की विड्थ तैयार हमारी रहेगी वो थ्री इंच पे रहेगी और यहाँ पर हम इसे फोर इंच पर मार्किंग कर रहे हैं और तैयार लेंथ भी हमारी सिक्स इंच पे रहेगी। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बाहर वाले नेक की कटिंग करेंगे। तो इसकी लंबाई मैंने सेवन इंच पर रखी हुई है। तो पहले हमने यहाँ पर स्क्वायर पार्ट तैयार किया है और यहाँ पर हम अभी अपने नेक की राउंड में शेप देंगे इस तरीके से। तो हमने राउंड नेक की इधर शेप कंप्लीट कर दी है। हम सबसे पहले इस वाले नेक की कटिंग करेंगे। बीच में हमारे नेक में पर्ल हमें स्टिच करने हैं, तो उसके लिए हाफ इंच की यहाँ पर एक और कटिंग होगी और उसके बाद जो हमारा मेन नेक रहेगा उसकी हमें कटिंग करनी है। तो हम सबसे पहले इसकी एक्स्ट्रा जो बुकरम है उसे कट करके अलग कर देते हैं। तो एक्स्ट्रा बुकरम यहाँ पर मैंने कट करके अलग कर दी है और जो हमारा बाहर वाला नेक रहेगा अब हम उसकी कटिंग कर रहे हैं। ये हमारी एक नेक की इधर कटिंग कंप्लीट हो गई है। अब इसके बाद यहाँ से हम हाफ इंच के गैप में और एक यहाँ से पार्ट की एक्स्ट्रा की कटिंग कर देंगे और यहाँ से एक इंच चौड़ी पट्टी हम एक और नेक के लिए कट कर रहे हैं। आप अगर डायरेक्ट नहीं कट कर सकते हैं तो पहले उस पर निशान लगा लीजिए। मैंने इसे डायरेक्ट ही कट कर दिया है। तो ये दोनों ही नेक हमारे कट करके तैयार हो गए हैं, जिन्हें मैं रफ़ कपड़े पर स्टिच करके तैयार कर लूँगी पहले। तो दोनों नेक हमने यहाँ पर तैयार कर लिए हैं कट करके और एक्स्ट्रा यहाँ पर फैब्रिक लेंगे हम, जिस पे हम सबसे पहले बाहर वाले नेक को तैयार करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा फैब्रिक इधर ले लिया है। आप चाहें तो इसे प्रेस से भी स्टिच कर चिपका सकते हैं। मैं यहाँ पर इसे चारों तरफ से सिलाई लगा के और चारों तरफ से एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करके इसे फोल्ड करके तैयार कर लेती हूँ पहले। तो यहाँ पर मैंने अपनी कुर्ती पे लाइनिंग को अटैच कर लिया है और बी सेंटर की इधर मार्किंग कर ली है डबल फोल्ड करते हुए अपनी कुर्ती को, और यहाँ पर मैंने नेक को भी तैयार कर लिया है स्टिच करके। तो यहाँ पर हम नेक को डबल फोल्ड करते हुए बी सेंटर की मार्किंग करेंगे। तो यहाँ पर बी सेंटर की यहाँ पर मैंने नेक में कटिंग कर ली है और यहाँ से हम चौक की हेल्प से बी सेंटर की मार्किंग भी की है। तो दोनों ही मार्किंग को हमें एक इक्वल मिला लेना है ताकि हमारा गला जो है वो टेढ़ा ना हो। तो यहाँ पर मैं ऑल पिन लगाकर इसे सेट कर रही हूँ। आप चाहें तो इधर बी सेंटर से सिलाई लगाकर रफ स्टिच लगाकर इसे तैयार कर सकते हो। तो अब यहाँ पर हम किनारे से इसकी सिलाई करेंगे नेक तैयार करने के लिए।
तो मैं नज़दीक से आपको दिखा रही हूँ, यहाँ पर बुकरम के बिल्कुल पास पास हमें सिलाई चलाते हुए जाना है और अपने नेक की परफेक्ट शेप देनी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने एक नेक की इधर stitching को कंप्लीट कर लिया है। अब अंदर की तरफ से जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है उसे हम कट कर देंगे, एक पैर का मार्जिन रखते हुए चारों तरफ से हम इस फैब्रिक को कट करके अलग कर देंगे। ये हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर दिया है और पूरे में छोटे छोटे कट लगाकर हमने नेक को फोल्ड करते हुए सिलाई लगाकर इसे यहाँ पर तैयार कर लिया है। तो दूसरे नेक को भी मैंने इधर रफ कपड़े पर एक रफ स्टिच लगाकर इसे अटैच कर लिया है। तो यहाँ पर मैंने एक और एक्स्ट्रा फैब्रिक इधर लिया है कुर्ती का, इसे हम यहाँ पर डबल में स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर मैं ऑल पिन लगाकर इस एक्स्ट्रा फैब्रिक के साथ इसे अटैच कर लिया है और यहाँ से हम किनारे से सिलाई लगाते हुए दूसरे नेक को तैयार करेंगे। तो बिल्कुल किनारे पे हमें इसकी सिलाई लगाते हुए जाना है। इस कुर्ती की मैंने स्लीव की भी डिज़ाइन की वीडियो तैयार करके रखी हुई है, मेरे चैनल पर अपलोड है, उसका लिंक मैं नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लीज़ उसे भी देख लीजिए। बहुत ही ब्यूटीफुल सा ये हमारा नेक का और स्लीव का डिज़ाइन बनकर तैयार हुआ है। तो यहाँ पर अंदर से हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर देना है और सिलाई लगा चारों तरफ से कट लगा के इसे हम पलट देंगे। तो पूरे नेक में हम पहले छोटे छोटे कट लगाएंगे। हमें इस चीज़ का ध्यान रखना है कि जो हमने सिलाई लगाई है वो हमारी कट ना हो। तो पूरे में ही हम अच्छे से कट लगाएंगे और इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे हम और ऐसे सेट करते हुए पूरे नेक को मैं तैयार कर लेती हूँ। तो यहाँ पर मैंने इस नेक को तैयार कर लिया है इधर। तो बीच सेंटर में जो हमारा हाफ इंच का हमने बुकरम की जो cutting करके अलग की थी, तो वह यहाँ पर हमें इसमें पर्ल अटैच करने हैं। तो यहाँ पर हम अपने नेक में पहले मार्किंग करेंगे एक एक इंच के गैप पे। तो पूरे ही नेक में हम यहाँ पर निशान लगा देते हैं टेप की हेल्प से। पूरे में हम एक एक इंच का गैप रखते हुए यहाँ पर पहले मार्किंग करेंगे। यहाँ पर हमारे नेक में इधर मार्किंग कंप्लीट हो गई है। तो अब यहाँ पर मैं मोती ले रही हूँ जो इसमें मुझे अटैच करने हैं बीच सेंटर से दोनों ही नेक को अटैच करने के लिए। तो यहाँ पर मैंने सुई में चार धागे लेके नीचे की तरफ नोट लगा दिया है।
तो यहाँ पर मैं दो तीन पर्ल यहाँ पर आपको स्टिच करके दिखा रही हूँ कि किस तरीके से हमें अटैच करना है। इतना ही गैप रहेगा जितना मोटा हमारा ये पर्ल है इसमें, उसी के अकॉर्डिंग ही ये हमारा नेक यहाँ से बीच में बेस बीच सेंटर से गैप रहेगा। तो यहाँ पर मैंने एक पर्ल को यहाँ पर स्टिच कर लिया है। बैक साइड में हमें इसमें एक नॉट लगा देना है ताकि हर पर्ल हमारा अच्छे से यहाँ पर पक्का हो जाए। यहाँ पर मैं हम धागे में गांठ लगाकर इसे अच्छे से पक्का करेंगे। तो एक पर्ल यहाँ पर हमारा स्टिच हो गया है। अब हम धागे को नेक के अंदर से ही निकालते हुए नेक्स्ट पॉइंट पर लेके जाएंगे। नेक्स्ट निशान पर हमें लेके जाना है और यहाँ पर हम दूसरा पर्ल को स्टिच करेंगे, मोती को स्टिच करेंगे दूसरे को। आपको देखने से अच्छे से समझ आ रहा होगा कि मैं किस तरीके से सुई में से धागे को निकाल रही हूँ, मोती में से धागे को निकाल रही हूँ। यहाँ से हमें दोबारा से इसमें से ही पर्ल में से ही स्टिच करते हुए निकालना है। तो नेक्स्ट पॉइंट पर हमें इसे सुई को निकाल लेना है। बैक साइड में भी हमारा फिनिशिंग के साथ ये नेक तैयार होगा, कोई भी एक्स्ट्रा धागा इसमें नहीं दिखाई देगा। बहुत ही ब्यूटीफुल सा ये हमारा नेक बनकर तैयार हो जाएगा। तो पूरे ही नेक में हम इस तरीके से ये पर्ल स्टिच करते हुए जाएंगे। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी प्लीज़ Comment करके हमें ज़रूर बताना। और आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी दबा देना, जिससे आपको आने वाली हर वीडियो के बारे में समय पर नोटिफिकेशन मिलती रहे। इसी तरह के डिज़ाइंस, कुर्ती के डिज़ाइन, neck design मैं आपके साथ शेयर करती रहूँगी। तो पूरे ही नेक में यहाँ पर मैं पर्ल स्टिच करके आपको दिखा रही हूँ। तो ये नेक हमारा तैयार हो गया है। नेक में मैंने तुरपाई भी कर दी है बैक साइड में, और यहाँ पर जो एक्स्ट्रा धागा है ऊपर की तरफ दिखाई दे रहा है इसे भी हम अलग कर देंगे। और बाद में इसमें मैंने एंकर थ्रेड से वर्क किया था, उसकी क्लिप इसमें मिस हो गई है। तो फाइनल लुक में आपका इसमें नेक का तैयार किया हुआ आपको दिखा रही हूँ कि किस तरीके से ये हमारा नेक बनकर रेडी हुआ है।